काम हो, कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो, आपको तब तक नहीं मिलेगा जब तक आप अपने एक सवाल का जवाब नहीं खोज लेते हैं, और वो है डब्ल्यू एच वाई वाई। आपको गवर्नमेंट जॉब क्यों चाहिए, किस लिए चाहिए, क्या बदलना चाहते हैं आप, आपकी वो कौन सी परेशानी है जो कि इसकी वजह से दूर हो जाएगी, और आपकी जो भी परेशानियां हैं उसको एक पेन और पेपर पर लिख डालिए और उसका जो समाधान है जो कि उस गवर्नमेंट जॉब के द्वारा हो सकता है उसको नीचे हाईलाइट कर दीजिए। डेफिनेटली, क्योंकि ये चाबी है आपकी तमाम समस्याओं को हल करने के लिए, तो निश्चित रूप से उस चाबी की तलाश आप कर ही लेंगे। तो अपने वाई पर आप फोकस करें, एनर्जी तो अपने आप जनरेट हो जाती है। और अगर कोई आपसे ये कहता है ना कि बस पढ़ते रहो, सुबह पढ़ो, शाम को पढ़ो, ऐसे पढ़ लो, वैसे पढ़ लो, देखो पढ़ना पर्याप्त नहीं होता है। क्यों? क्योंकि अगर आपके मन में मोटिवेशन नहीं है, अगर आपके मन में क्यूरियोसिटी नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि पढ़ने से क्या होगा, तो फिर आप पढ़ नहीं पाएंगे। लेकिन अगर आपको पता है कि ये जॉब हमें नहीं मिली तो हमारा कितना कुछ बिगड़ जाएगा, हमारा कितना कुछ दांव पर लगा है, तो निश्चित रूप से अगर आप बीमार भी रहेंगे तब भी आपकी बॉडी में इतनी एनर्जी आ जाएगी कि आप पढ़ सकेंगे। तो अपने वाई को तलाशिए और इसका आंसर तलाशिए, एनर्जी अपने आप जनरेट होगी। जो लोग तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर टीजीटी पीजीटी परीक्षा के बारे में, उनके लिए कोर्ट से एक अपडेट आई है। मैंने आपको बताया था ना कि टीजीटी पीजीटी एग्जाम डेट पर मामला कोर्ट तक पहुंच चुका है और कोर्ट ने सरकार से ये पूछा है कि आखिर टीजीटी पीजीटी में जो एग्ज़ाम डेट है उसको अभी तक डिक्लेयर क्यों नहीं किया गया। सबसे बड़ी अड़चन जो सामने आ रही है वो क्या है? अड़चन ये है कि 10 सदस्यों की नियुक्ति अभी तक नहीं हो पाई है। तो सेवा चयन बोर्ड में 10 सदस्यों की नियुक्ति नहीं हुई है। 10 सदस्यों की नियुक्ति न होने की वजह से टीजीटी पीजीटी एग्जाम डेट जारी नहीं हो पा रहा है। कोर्ट की तरफ से आदेश पारित हो चुका है। क्या आदेश है? देखो नीचे मैं आपको बताने वाला हूँ कि 2 दिसंबर को, ठीक है, कब? 2 दिसंबर को इस पर अगला अगली सुनवाई होनी है और 2 दिसंबर को लिखित रूप से माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जवाब देगा कि वो कब तक एग्ज़ाम डेट को डिक्लेयर कर देगा और सदस्यों की नियुक्ति कब तक हो जाएगी। अच्छा, एक बात और भी समझ लो अब आप, आप अब जो तारीख है वो 2 दिसंबर की है, ठीक है, 2 दिसंबर की तारीख है, तो दिसंबर में तो एग्ज़ाम नहीं होगा, तो यानी कि सोशल मीडिया में जो चल रहा है ना कि दिसंबर में परीक्षा होगी, वो गलत हो गया। जनवरी में भी परीक्षा हो नहीं सकती है, ठीक है। फरवरी में बोर्ड की परीक्षाएं हैं, तो ये जो बोर्ड की परीक्षाएं हैं ये फरवरी में एक महीना ही चलेंगी, तो मतलब ये कि मध्य मार्च तक संभावना बन रही है, मार्च 2023 तक संभावना बन रही है टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम डेट के बारे में, ठीक है। तो आपके पास कितना समय है? आपके पास मान चलना कि कुल मिला के 80 दिन। अच्छा, बाकी दिन मैं क्यों काट रहा हूँ? क्योंकि कोई ना कोई ज़रूरी काम आ ही जाएगा। आप ट्रैवल करने लगेंगे तो उसमें 2 दिन निकल जाएंगे, कोई घर पे आ जाएगा, कोई बीमार हो जाएगा, कोई भी आवश्यक ज़रूरी काम आ जाएगा। तो ये 80 डेज़ भी आपके लिए सफिशियंट हैं दोस्तों, अगर आप तैयारी करें तो, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं, अगली खबर पे चलते हैं, बात करते हैं KVS TGT PGT notification के बारे में। आपको इसी सप्ताह ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कब मिल जाएगा ये तो मुझे नहीं पता डेट, क्योंकि आज सैटरडे है तो कल तो नहीं आएगा, लेकिन बस आपको जो है मंडे से लेकर सैटरडे के बीच में जो है ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो नोटिफिकेशन को लेकर आप लोग बिल्कुल श्योर रहे हैं और इस बार जो सीटें हैं वो भी काफ़ी अधिक संख्या में आ रही हैं, तो सीटों की संख्या ज़बरदस्त रहेंगी। चार साल के बाद ये नोटिफिकेशन आ रहा है, तो जो चार साल में सीटें रिक्त हुई हैं सारे पद इसमें ऐड किए गए हैं। आपके मन में आ रहा होगा कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या होगी। देखो फ्रेंड्स, एलिजिबिलिटी बहुत ही सिंपल सी है, ठीक है। एज बता देता हूँ सबसे पहले, तो 18 से 40 साल की जिनकी उम्र है वो लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे, और जो लोग रिजर्व कैटेगरी के हैं उनको उम्र सीमा में पाँच साल की, पाँच साल तक की छूट भी मिलेगी। एलिजिबिलिटी में आपका स्नातक में 50% होना चाहिए, ये कंपलसरी है। बीएड भी मांगा जाता है, ये भी कंपलसरी है। इसके अलावा सीटीईटी का, सीटेट का जो दूसरा पेपर होता है जूनियर वाला, वो क्वालिफाई हुआ होना चाहिए, तब आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। एग्ज़ाम कैसे होता है, तो इसमें दो पेपर होते हैं, ठीक है। पहला पेपर हिंदी और अंग्रेजी का हो जाता है, उसमें दो पार्ट रहते हैं, और जो दूसरा पेपर होता है उसमें पेडागाजी है, रीजनिंग है, आपका सब्जेक्ट है। तो इस प्रकार से दो पेपर होते हैं और सभी प्रश्न जो जो होंगे वो एम सी क्यूज बेस्ड रहेंगे। तो KVS TGT PGT के लिए अब आप लोग तैयार हो जाइए, ज़बरदस्त वैकेंसी है। मतलब जो लोग आवेदन कर चुके हैं यूपी में टीजीटी पीजीटी में, वो लोग अब केवीएस की टीजीटी पीजीटी में भी तैयारी कर सकते हैं, लेकिन एक डिफरेंस रहेगा। क्या? देखो दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है कि अगर आप यूपी में टीजीटी दे रहे हैं तो आपको यूपी टीजीटी में केवल सब्जेक्ट ही पढ़ना पड़ता है, ठीक है। जबकि केवीएस की जो टीजीटी होती है, केवीएस टीजीटी, इसमें सब्जेक्ट के अलावा अगर आप देखेंगे तो आपको हिंदी भी पढ़नी है, इंग्लिश भी पढ़नी है, रीजनिंग भी पढ़नी है, पेडागॉजी भी पढ़नी है, और इसके अलावा करंट अफेयर के भी, करंट अफेयर के भी कुछ क्वेश्चन सरल होते हैं, आ जाते हैं, और सब्जेक्ट भी। तो मिला जुला के आपको ठीक ठाक तैयारी करनी होगी, ठीक। चलो अगली खबर पे चलते हैं, फटाफट सारी खबरों के बारे में आपको बता देते हैं। यूपी में शिक्षक नियुक्ति में देरी पर सुप्रीम कोर्ट खफा, पूछा क्या हमें चलानी है सरकार। तो ये जो न्यूज़ है किसके बारे में है? देखो, सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में विशेष शिक्षकों की कमी पर नाराजगी जताते हुए जो स्पेशल टीचर होते हैं, प्रदेश सरकार से सवाल किए हैं। शीर्ष अदालत ने पूछा क्या सरकार हमें चलानी है? यहाँ तक कि जब मामला सुप्रीम कोर्ट के समक्ष लंबित है तब भी आप परेशान नहीं होते, आप चाहते हैं कि चीज़ें कागजों के ढेर में खो जाएं। जस्टिस दिनेश माहेश्वरी और जस्टिस सुधांशु धूलिया की पीठ मामले में दाखिल जनहित याचिका पर उचित हलफनामा दाखिल न करने पर नाराज थी। सुनवाई के दौरान यूपी सरकार के वकील ने कहा कि सरकार 12,000 नियमित शिक्षकों की नियुक्ति पर विचार कर रही है और इसके लिए बजट आवंटित किया जा चुका है। इस पर पीठ ने पूछा क्या यह इस सदी में हो जाएगा? वकील ने जवाब दिया अदालत हमें निर्देश दे सकती है, तो इस पर भी अदालत ने ये कहा कि क्या पूरी सरकार हमें ही चलानी है, मतलब निर्देश हम दें, निर्देश हम देंगे तो आप कहेंगे कि अगली सुन मतलब न्यायालय अपनी सीमा का उल्लंघन कर रहा है। इस मामले में अगली सुनवाई दिसंबर के दूसरे हफ्ते में होनी है। अच्छा, ये जो मामला है यह स्पेशल टीचर वाला मामला है। तेरह लाख विशेष आवश्यकता वाले छात्रों पर मात्र इस समय दो हज़ार एक सौ पंद्रह शिक्षक हैं, उनको जो है बढ़ाना बढ़ाया जाना है, यानी कुल अभी जो है बारह हज़ार और शिक्षकों की नियुक्ति पर फिलहाल विचार किया जा रहा है। ठीक है, और अगली अगली खबर, असिस्टेंट प्रोफेसर विधि का संशोधित होगा परिणाम। तो लॉ की जो परीक्षा हुई थी विज्ञापन संख्या पचास के अंतर्गत, वो भी रिजल्ट अब रिवाइज होने वाला है। और यहाँ पर बुकलेट सीरीज ए का जो क्वेश्चन नंबर 72 और 74 है उसको लेकर आप उसको लेकर आपत्ति थी। एक प्रश्न गलत है, दूसरे का विकल्प गलत है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की ओर से गणित कमेटी में शामिल विशेषज्ञों ने भी याचिकाकर्ताओं की आपत्ति को सही माना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे विषयों के जो रिजल्ट हैं बदले जा रहे हैं, कई सारे जो चयनित हैं, जो इन थे वो आउट हो रहे हैं, तमाम चीज़ें हैं, ये चलता रहता है। हाँ, विज्ञापन संख्या इक्यावन के लिए एग्ज़ाम डेट अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको बता दें कि ये परीक्षा अभी अप्रैल के बाद ही हो पाएगी, उसके पहले पॉसिबल नहीं लगती है, क्योंकि अभी तक इसके बारे में कुछ बात ही नहीं हो रही कहीं पर। एक करोड़ पद खाली, सरकार नहीं कर रही नियुक्ति। वरुण गांधी बीसलपुर पीलीभीत में उन्होंने कहा कि कुल मिला के देखा जाए तो एक करोड़ पद पूरे भारत में खाली हैं, सरकार इस पर नियुक्ति नहीं कर रही है, बेरोजगारों के अधिकारों का हनन हो रहा है। इसके अलावा उन्होंने अग्निपथ योजना पर भी सवाल उठाए। तो ये मामला जो है वरुण गांधी की ओर से है। छत्तीसगढ़ में जो आरक्षण है वो 76 फीसदी तक पहुंच चुका है। केंद्र शासित, केंद्र कांग्रेस शासित, सॉरी, कांग्रेस शासित छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में हुई बैठक की जो बैठक हुई थी उसमें आरक्षण से संबंधित दो संशोधित विधेयकों को मंजूरी दे दी गई है। इन विधेयकों को एक और दो दिसंबर को विधानसभा के विशेष सत्र में पेश किया जाएगा। विधेयक पास हो गया तो राज्य में कुल आरक्षण सीमा कितनी हो जाएगी? 76 परसेंट। विधेयक छत्तीसगढ़ लोक सेवा अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जनजाति एसटी, ओबीसी आरक्षण संशोधन अधिनियम और शैक्षणिक संस्थाओं के में दाखिले में संशोधन से जुड़े हैं। तो दोस्तों ये थी आज की पूरी अपडेट, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। लगातार आपको अपडेट्स मिलती रहेगी, मोटिवेशनल वीडियोस मिलते रहेंगे और तैयारी के लिए प्रतिदिन बहुत सारे क्वेश्चंस भी। शीघ्र ही मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।